So hello दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों, जिसका जिसका account state bank of India में है दोस्तों, उसके लिए एक बहुत बड़ा गुड न्यूज आया दोस्तों। जी हाँ, उसके लिए एक बहुत बड़ा खुशखबरी आया दोस्तों। एंड वो खुशखबरी मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ दोस्तों। आप यदि उस खुशखबरी को सुनेंगे तो सच में आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा एंड और आप उस खुशखबरी को लाभ भी उठाना चाहेंगे दोस्तों। मुझे आशा है कि आप उस खुशखबरी को लाभ भी उठाना चाहेंगे, लेकिन उसके लिए आपको करना है क्या, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना होगा दोस्तों। आप यदि इस वीडियो को फुल वॉच कर लेते हैं तो आप स्टेट बैंक में एक अच्छा खासा मैच्योरिटी अमाउंट बना सकते हैं आप अपने रुपये को इन्वेस्ट करके। तो दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि state bank of India ने जो 400 दिन का स्पेशल fd plan था उसको चेंज कर दिया गया। 400 डेज का जो स्पेशल fd plan था दोस्तों, उसका जो वैलिड था 15 अगस्त, उसको चेंज करके अभी बढ़ा दिया गया दोस्तों। एंड अभी जो डेट किया दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आखिरी डेट उसका कब तक है, यानी कि कब तक आप उसमें और अपने रुपया को इन्वेस्ट करके और अपने रुपया को डबल कर सकते हो दोस्तों। एंड आज की इस वीडियो में बताने वाला दोस्तों एंड और आप कितने दिन तक उस fd plan का बेनिफिट उठा पाएंगे। तो दोस्तों एंड करना है क्या, आप लोगों को फुल वॉच करना है वीडियो को। एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किएगा दोस्तों, सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे दोस्तों। आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे state bank of India के fd टेबल को ओपन कर लिया दोस्तों। आपको करना है क्या, आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं revision in interest rate on retail domestic term deposit below Rs 2 crore WEF 15/2/2023, यानी कि दोस्तों 15 फरवरी 2023 को रेट ऑफ इंटरेस्ट में रिवाइज किया गया था। उसके बाद अभी तक मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट में कोई बदलाव नहीं किया है दोस्तों। आपको आना है नीचे। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको पूरा नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो 400 days special scheme IE Amrit Kalash दोस्तों, जो 400 डेज का जो स्पेशल fd plan है दोस्तों, उसका जो वैलिड था वो था 15 अगस्त तक दोस्तों। लेकिन अभी क्या किया दोस्तों, अभी बढ़ा करके यहाँ पे 31 दिसंबर 2023 तक कर दिया दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं the scheme will be valid till 31 December 2023 दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि 15 अगस्त था, 15 अगस्त से बढ़ा करके 31 दिसंबर कर दिया। तो आप 31 दिसंबर तक मतलब आप इस स्पेशल fd plan में यदि इन्वेस्ट करते हैं तो आपको एक अच्छा खासा मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा। तो दोस्तों एंड यहाँ पे बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि आप यदि 400 डेज का स्पेशल fd plan में अपने रुपये को इन्वेस्ट करते हैं तो जो जनरल पब्लिक को मिलेगा वो मिलेगा 7.10% और एनुअली मिलेगा 7.29% दोस्तों। एंड सीनियर सिटीजन को मिलेगा दोस्तों यहाँ पे 7.60% और एनुअली मिलेगा 7.82%। दोस्तों आप यदि जनरल पब्लिक हो दोस्तों एंड 7.29% का जो अनुसार से आप यदि अपने रुपया को इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना मैच्योरिटी अमाउंट के टाइम में आपको कितना रुपया मिलेगा और आपका कितना इंटरेस्ट मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर ओपन करके दिखा देता हूँ, यानी कि 7.29 प्लस 7.82% दोस्तों आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो 7.82% आपको मिलेगा। तो यहाँ पे 7.29 और 7.82% का अनुसार से यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कि आप इसमें यदि इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना मैच्योरिटी मिलेगा। सो दोस्तों यहाँ सबसे पहले यहाँ पे अपना मैं FD का कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ। कैलकुलेटर ओपन करके आप लोग को दिखाता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे FD calculator को ओपन कर लिया दोस्तों। एंड FD calculator को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं 1 लाख रुपया लिख दिया हूँ और जनरल पब्लिक के हिसाब से 7.29% लिख दिया दोस्तों। और यहाँ पे टाइम पीरियड जो है 400 डेज का यहाँ पे टाइम पीरियड सेट कर दिया। सेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है दोस्तों वो हो जाएगा आपका 1 लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा दोस्तों 1,08,016 रुपया 37 पैसा। यानी कि दोस्तों आपको तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि ये हो गया जनरल पब्लिक है। और आप यदि सीनियर सिटीजन है दोस्तों तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं सीनियर सिटीजन का लिख देता हूँ। दोस्तों सीनियर सिटीजन को जो है वो देगा आपका 7.82% का अनुसार से यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कितना होता है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आप यदि सीनियर सिटीजन हो और आप यदि 1 लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों तो आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका 1,08,601 रुपया 26 पैसा। यानी कि दोस्तों Bank जो रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा वो देगा 8,601 रुपया 26 पैसा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं 8,601 रुपया 26 पैसा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों एंड यहाँ पे मैं बात करता हूँ 2 लाख रुपया का। आप यदि 2 लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं 2 लाख रुपया लिख देता हूँ। 2 लाख लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं 7.29% के हिसाब से दिखा देता हूँ। पहले यहाँ पे मैं जनरल पब्लिक को दिखाता हूँ, उसके बाद सीनियर सिटीजन को दिखाऊंगा। दोस्तों यहाँ पे 7.29 कर दिया हूँ। करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ। कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो हो जाएगा आपका 2 लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा दोस्तों 2,16,032 रुपया 74 पैसा। यानी कि दोस्तों आपको जो Bank रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा दोस्तों वो देगा आपको 16,032 रुपया 74 पैसा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो कि ये हो गया आपका जनरल पब्लिक है। और आप यदि सीनियर सिटीजन हो और आप यदि 2 लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं 7.82% का अनुसार से दिखा देता हूँ दोस्तों कितना होता है 7.82% करके यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ। कैलकुलेटर में क्लिक करने वाले दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यदि आप सीनियर सिटीजन हो और आप 2 लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं State Bank Of India में दोस्तों 400 दिन का स्पेशल FD plan में, तो आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका 2,17,202 रुपया 53 पैसा। दोस्तों यानी कि आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है दोस्तों वो मिल रहा है 17,202 रुपया 53 पैसा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। इसी तरह दोस्तों कि आपका पास यदि 4 लाख रुपया और आप 4 लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं 4 लाख रुपया लिख देता हूँ। मान लीजिए आपका पास 4 लाख रुपया है और आप 4 लाख रुपया इन्वेस्ट कर देते हैं और आप जनरल पब्लिक है तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे 7.29% कर दिया। करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ। कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रिंसिपल अमाउंट आपका हो जाएगा 4 लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा दोस्तों 4,32,065 रुपया 49 पैसा। यानी कि दोस्तों 4,32,065 रुपया 49 पैसा आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। यानी कि जो आपको Bank रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा दोस्तों वो देगा 32,065 रुपया 49 पैसा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं 32,065 रुपया 49 पैसा आपको Bank रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा। सो दोस्तों ये हो गया आपका जनरल पब्लिक है। और आप यदि सीनियर सिटीजन हो दोस्तों तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों सीनियर सिटीजन यहाँ पे लिख देता हूँ 7.82% और यहाँ पे मैं कैलकुलेटर क्लिक कर देता हूँ। कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है दोस्तों वो हो जाएगा 4 लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट है दोस्तों 4,34,405 रुपया 6 पैसा। यानी कि दोस्तों आपका जो Bank रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा वो देगा यहाँ पे 34,405 रुपया 6 पैसा। दोस्तों यहाँ पे 34,405 रुपया 6 पैसा आपको Bank रेट ऑफ इंटरेस्ट दे देगा। तो दोस्तों ये हो गया आपका 4 लाख रुपया का। और आपका पास यदि 5 लाख रुपया आप इन्वेस्ट करते हैं State Bank Of India में तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों मान लीजिए आपका पास 5 लाख रुपया है और आप 5 लाख रुपया State Bank Of India में इन्वेस्ट कर देते हैं तो आपको कितना मिलेगा। तो यहाँ पे मैं कैलकुलेटर करके दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे 5 लाख रुपया लिख दिया। लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे 7.29% के अनुसार से आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका 5,40,081 रुपया 86 पैसा। यानी कि दोस्तों Bank जो रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा वो देगा 40,081 रुपया 86 पैसा। दोस्तों 40,081 रुपया 86 पैसा आपको Bank रेट ऑफ इंटरेस्ट दे देगा। तो दोस्तों ये हो गया आपका जनरल पब्लिक है। और आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं 7.82% कर देता हूँ तो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कितना मिलेगा आपको। 7.82% करके यहाँ पे मैं कैलकुलेटर क्लिक कर देता हूँ। कैलकुलेटर में क्लिक कर दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो हो गया 5 लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट है दोस्तों 5,43,006 रुपया 32 पैसा। यानी कि दोस्तों आपको जो Bank रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा वो देगा 43,006 रुपया 32 पैसा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि State Bank Of India में 400 डेज का स्पेशल fd plan में यदि आप अपने रुपया का इन्वेस्ट करते हैं तो आपको 43,006 रुपया 32 पैसा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों एंड यहाँ पे जो कि State bank of India के तरफ से जो 400 का स्पेशल fd plan का जो डेट बढ़ा दिया दोस्तों, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि जल्दी जल्दी से आप यदि state bank of India में अपने रुपये का fixed deposit कराना चाहते हैं तो जल्दी जल्दी जाकर के आप 400 दिन का जो स्पेशल fd plan है उसमें आप अपने रुपये को इन्वेस्ट कर दीजिए। दोस्तों आप यदि उसमें अपने रुपये को इन्वेस्ट कर देते हैं तो आपको एक अच्छा खासा मैच्योरिटी अमाउंट देखने को मिलेगा। सो दोस्तों I hope आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था सो आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना, साथ ही साथ अभी तक जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किएंगे दोस्तों सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।